नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। इस वक्त की बड़ी अपडेट Tripura से निकलकर सामने आ रही है, जहां पर Tripura के मुख्यमंत्री biplab deb अपना इस्तीफा दे चुके हैं। आपको बताएं कि वो भाजपा कोटे के नेता है। साथ ही साथ अगले साल यानी साल 2023 में Tripura में विधानसभा के चुनाव होने थे। इसी साल अप्रैल के महीने में सरकार ने अपने चार साल के कार्यकाल को पूरा किया था और अब मुख्यमंत्री ने अचानक से अपना इस्तीफा दे दिया है। दरअसल Tripura के मुख्यमंत्री biplab deb ने शनिवार को अपने पद से इस्तीफा दिया। biplab deb के नेतृत्व वाली बीजेपी सरकार ने पिछले महीने अप्रैल में ही चार साल पूरे किए थे। राज्य में चुनावों के लिए उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है। ऐसे में biplab deb का इस्तीफा देना राज्य में भाजपा की अंदरूनी खटपट की ओर से भी इशारा करता है। आपको बताएं कि biplab deb के इस्तीफे के बाद अब शनिवार शाम पांच बजे विधायक दल की बैठक होनी है। राज्य प्रभारी भूपेंद्र यादव भी अगरतला पहुंच चुके हैं। राज्य में अब नए सीएम का चयन होगा, जिसके बाद उन्हें शपथ दिलाई जाएगी। इस्तीफे के बाद biplab deb की ओर से कोई बयान नहीं आया है। कहा जा रहा है कि केंद्र नेतृत्व में biplab deb से नाराजगी थी, साथ ही कुछ स्थानीय नेता भी उन्हें पद से हटाना चाहते थे। वरिष्ठ नेता भूपेंद्र यादव भी अगरतला पहुंच चुके हैं। अब बीजेपी की मीटिंग होगी, नए मुख्यमंत्री का Tripura में चयन किया जाएगा, जिसके बाद नए मुख्यमंत्री को शपथ दिलाया जाएगा। हालांकि biplab deb के द्वारा इस्तीफे के बाद कोई बयान नहीं आया है। और आपको बताएं कि Tripura के मुख्यमंत्री biplab deb अक्सर अपने विवादित बयानों को लेकर चर्चा का विषय बने हुए रहते थे। ऐसे भी कयास लगाए जा रहे हैं कि पार्टी के जो अन्य नेतागण हैं, जो पार्टी के अन्य कार्यकर्ता हैं, वो भी खासे नाराज चल रहे थे मुख्यमंत्री से और वो ये चाहते भी थे कि मुख्यमंत्री अपने पद से इस्तीफा दे दे। हालांकि biplab deb ने सिर्फ इतना ही कहा है कि आने वाले साल 2023 के विधानसभा चुनाव को लेकर अब वो तैयारियों में जुटना चाहते हैं और यही एक वजह है कि उस, उन्होंने अपने पद से इस्तीफा दिया है। फिलहाल के लिए इस अपडेट में इतना ही। अन्य कई खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिए News4Nation में। नमस्कार।